जादूई गुलावी साड़ी बहुत समय पहले की बात है एक छोटे से गाउ में राधा नाम की एक लड़की रहती थी राधा की सादगी और खुबसूरती पूरे गाउ में प्रसिद थी वह हमेशा अपनी मा के साथ खेतों में काम करती और परिवार की देख भाल करती उसकी मा एक शांदार नजरिया और साहस की मिसाल थी एक दिन उसकी मा ने उसे अपनी पुरानी गुलावी साड़ी दी और कहा यह साड़ी हमारी परिवार की धरोहर है इसे अच्छे से रखना राधा ने सारी को बहुती स्नेह से संभल कर रखा वही सारी उसकी मा की मा की थी और उससे भी पहले उसकी दादी की लेकिन राधा को इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि यह सारी केवल एक साधारन सारी नहीं थी, बलकि जादूई थी एक राध जब राधा सो रही थी, उसे एक अजीब सपना आया उसने देखा कि उसकी सारी के चारों और एक हलकी रोश्नी फैली हुई थी और सारी से सुनहरी चमक आ रही थी अच्छानक एक परी उसकी सारी से प्रकट हुई और बोली, राधा, ये सारी जादूई है इसका प्रयोग तुम्हारे जीवन में खुशिया और समृध्धी लाने के लिए कर सकती हो सुबह उठते ही राधा ने अपनी मा से इस सपने के बारे में बताया लेकिन उसकी मा ने इसे सिर्फ एक सपना मानते हुए कहा राधा, ये सिर्फ तुम्हारी कल्पना हो सकती है परन्तु अगर तुम्हें विश्वास है, तो इस सारी को पहनने में कोई हर्ज नहीं है राधा ने उस सारी को पहन लिया और उसके बाद जो हुआ वह वाकई में आश्चरे चकित करने वाला था जब वह खेत में काम करने गई, तो वह हर पौधे को छूने से तुरंट फल और फूल से भर गया उसका पूरा खेत हरा भरा और सुन्दर हो गया गाओ के लोग ये चमतकार देखकर अचमवित हो गए और राधा की खूब तारीफ करने लगे कुछ समय बाद गाओ में सूखा पड़ा सारी पसले बरबाद हो गई और लोग बहुत परेशान हो गए गाओ के बुजुर्ग राधा के पास आये और उसे कहा राधा तुम्हारी सारी में जादूई ताकत है क्या तुम हमें बचा सकोगी राधा ने सोचा और कहा मैं कोशिश जरूर करूँगी राधा ने अपनी सारी पहनकर खेतों में जाय सारी जमीन पर हाथ फेरा अचानक आकाश में बादल छा गए और बारिश शुरू हो गई पूरे गाउ में खुशी की लहर दोर गई सभी ने राधा को धन्यवाद दिया और उसकी साड़ी की खूब तारीफ की गाउ के राजा को भी इस चमतकार के बारे में पता चला राजा ने राधा को अपने दर्बार में बुलाया और सम्मानित किया राजा ने राधा से कहा तुम्हारी इस साड़ी ने हमारी प्रजा की जीवन को खुशाल बना दिया है तुम सच में एक महान आत्मा हो राधा ने उस सारी का केवल लोगों की भलाई के लिए इस्तेमाल किया वह समझ गई थी कि सारी की ताकत से सिर्फ अपने लाप के लिए कुछ कैसे किया जाए यही नहीं बल्कि दूसरों की मदद करने का भी मौका मिलता है उसने अपनी जिंदगी उसी तरह ही बिताए और सब की प्रियब बन गई समय बीटता गया और राधा की कहानी सिर्फ गाओं में ही नहीं बल्कि दूर दूर तक पहुँच गई उसकी इमानदारी और परोपकार की मिसाल ने उसे सब के दिलों में जगह दी उसकी सारी की जादूई कहानी सुनकर लोग उससे प्रेरना लेते और सीखते राधा ने अपनी सारी को अपनी अगली पीडी को सौब दिया उसने अपने बच्चों और उनके बच्चों को समझाया कि इस सारी का हमेशा अच्छे कामों में ही इस्तिमाल किया जाए इस तरह उस जादूई गुलावी सारी का पहलू आगे बढ़ता रहा और लोगों के जीवन को बदलता रहा जादूई गुलावी सारी की कहानी एक संदेश देकर समाप्थ होती है कि किसी भी वस्तूई अताकत का असली मूल्य तभी है जब उसका उप्योग सब की भलाए और सेवा में किया जाए राधा की भलाए और परोपकार ने सभी को यही सिखाया कि सच्ची पहचान मेहनत, इमांदारी और दूसरों की भलाए में नहीं